सो हे गाइस, स्वागत आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Mr. Dkay में। एंड आज हम जो शेयर के बारे में बात करेंगे वह Lloyd steel industries limited. Lloyd steel में आप देखोगे सुबह आपको जो है अभी दस परसेंट का अपर सर्किट लगते हुए नजर आया था, क्योंकि अब जो इसकी सर्किट लिमिट है ना वो टेन परसेंट है ट्वेंटी परसेंट के बजाय, ठीक है। अब ये ट्वेंटी परसेंट से नहीं भागने वाला, टेन परसेंट इसकी जो है सर्किट लिमिट कर दी गई है। इन सब के चलते यहाँ पर आप लोग देखोगे Lloyd Steel आज के दिन हमें टेन परसेंट का अपर सर्किट लगाते हुए नजर आया। फिफ्टी रुपये का जो टारगेट था वो स्टॉक ने अचीव किया। उसके बाद आप लोग देखोगे शेयर में गिरावट हुई और नीचे में फोर्टी फोर की जो लेवल है वो भी टच की है। इसीलिए मैंने हमारी कल की वीडियो में आपको बोला था कि स्टॉक के साथ अगर चलना है तो बिल्कुल सतर्क रह के चलना है। अब आप लोग देखोगे फिर से शेयर को साढ़े चार पाँच परसेंट के करीब उछाल दिया, तो यही तो पूरा का पूरा गेम है। और एक चीज़ मैंने और देखी, कल के दिन एक आर्टिकल भी आया हुआ था कि Lloyd Steel को बड़े बड़े ऑर्डर मिलने वाले, ऐसे ही करके जो ना अभी एक आर्टिकल देखने को मिला, लेकिन वो आर्टिकल बिल्कुल झूठ है, मैं पहले बोल देता हूँ। यानी कि यहाँ पर अब बड़े प्लेयरों का जो ना अभी निकलना स्टार्ट हो चुका है, इसलिए हमें जो ना अभी यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग के लिए चलना चाहिए और नीचे के लेवल में जब शेयर दोबारा से मिलेगा तो वहाँ से फिर से कंसिडर करेंगे। तो यहाँ पर हमें ज़्यादा लालच नहीं करना है। तो चलिए देखते हैं इसका चार्ट के ऊपर क्या कुछ रहेंगे मूवमेंट, साथ में जो आर्टिकल हमें देखने को मिला है वो क्या है वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखो कि सुबह स्टॉक को पंप किया, अपर सर्किट में लगाया, अपर सर्किट में जाने के बाद शेयर जो है कंसोलिडेट करते हुए नीचे आया, फिर स्टॉक में ये बिग फॉल बना। अभी यहाँ पर आकर आप लोग देखोगे ये जो बड़ा फॉल बना ना, यहाँ पर जो शेयर है वो नीचे में आप लोग देखोगे लगभग हमें चवालीस पैंतालीस के आसपास आते हुए नजर आया था नीचे में, ठीक है, दस साढ़े दस ग्यारह बजे के आसपास। उसके बाद आप लोग देखोगे फिर से शेयर को उछाल दिया। तो यही तो पूरा का पूरा गेम है, इसी तो ऑपरेटर गेम कहते हैं। तो यहाँ पर जो ऑपरेटर गेम वो स्टार्ट हो चुका है। चवालीस का स्टॉक ने लो लगाया, पचास पैंसठ का स्टॉक का हाई, और हमारा जो लेवल है वो अचीव हो चुका है। एक सौ सैंतीस के आसपास आप लोग देखोगे इसका पीई रेशो है, जो कि बहुत बड़ा नेगेटिव संकेत स्टॉक के अंदर हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर बिल्कुल सावधानी के साथ हमें स्टॉक के साथ चलना है। और इसका जो नेम है वो भी चेंज हो चुका है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो Lloyds इंजीनियरिंग वर्क्स के नाम से जो ना अभी ये कंपनी आपको देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे मैंने कल के दिन ये आर्टिकल देखा था भाई, यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, कंपनी को मिलने वाले हैं बड़े बड़े ऑर्डर, खबर आते ही सोलह परसेंट चढ़ा शेयर, चौवालीस के चौवालीस है भाव, और तेईस घंटे हुए अभी इस अपडेट को आए हुए। यानी कि सीधे बात अगर बताएं तो Lloyd Steel के ऊपर जो ना अभी ये सारा का सारा दिमाग जो खबरें हैं वो छापी जा रही है, यहाँ पर देख सकते हो। यानी बड़े प्लेयरों के अब जो है इसके अंदर एंट्री हो चुकी है, आर्टिकल छपने लग चुके हैं, तो बड़े प्लेयर जो है अभी यहाँ पर हमें बाय सेलिंग करते हुए नजर आएंगे। इसलिए आपको मैं कल की वीडियो में बोला था कि बिल्कुल सावधानी के साथ स्टॉक के साथ चलना है। अगर 20% का सर्किट लगा है तो 10-12% उछाल कर स्टॉक से प्रॉफिट बुक करिए। ये जो ना अभी बड़े प्लेयर चलेंगे प्रॉफिट बुकिंग की तरफ, तो उससे पहले हमें जो ना अभी यहाँ पर अपना प्रॉफिट लेके बाहर निकलना है। तो यहाँ पर जो ना स्ट्रेटेजी क्या रहेगी अब आगे के चलिए वो देख लेते हैं चार्ट्स के ऊपर। तो यहाँ पर जो ये बड़े बड़े ऑर्डरों के जो नाम दिए जा रहे हैं, बड़े बड़े ऑर्डर मिलेंगे, ऐसा अभी तक कुछ भी जो है कंपनी के द्वारा अनाउंसमेंट नहीं किया गया है। जब तक आपको N S C B S E की एक्सचेंज साइज साइट्स के ऊपर देखने को नहीं मिल जाता है, कंपनी की वेबसाइट के ऊपर कोई अपडेट आते हुए नजर नहीं आते ना, तब तक किसी भी आर्टिकल के ऊपर विश्वास नहीं करना चाहिए। तो चलिए भाई अब देखते हैं इसके आगे के क्या मूवमेंट्स रहेंगे, हमारी क्या स्ट्रेटेजी स्टॉक के अंदर बन रही है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो भी हमारी कल की वीडियो में मैंने आपको बोला था कि चवालीस रुपये पच्चीस पैसे का आपको एसएल पुट करके चलना है, ठीक है। चवालीस पच्चीस का अगर आपने एसएल लिया है काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पर आपको जो ना भी एक अच्छा मौका मिला होगा चवालीस पच्चीस का एसएल, यानी कि इसके ऊपर में अगर शेयर रहे तो हमारा है, अगर इसके नीचे में आए तो शेयर को बेचो और बाहर निकलो, ठीक है। फ्रेश एंट्री वालों को भी यही लेवल बन रहा है। जो कोई भी इसके अंदर फ्रेश एंट्री लेने के बारे में सोच रहा है हाल फिलहाल, देखो भाई स्टॉक अपर सर्किट में भी लॉक हो सकता है, कुछ भी नहीं कह सकते, क्योंकि ऑपरेटर गेम जब चलता है ना कुछ भी नहीं कह सकते। यहाँ पर आप लोग देखोगे स्टॉक उठा, उठने के बाद प्रॉफिट बुकिंग के कारण स्टॉक नीचे तक आया, चवालीस पैंसठ के भाव तक आया। फिर वहां से आप लोग देखोगे फिर से बाहर आ गई, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो फिर से बाहर आ गई, फिर से स्टॉक को पंप कर दिया और यहाँ पर आप लोग देखोगे फिर से जो है अभी चार पाँच परसेंट की तेजी पर लेकर गए हुए हैं। तो यहाँ पर चवालीस पच्चीस का स्टॉप लॉस, अगर नीचे आए तो स्टॉक को बेचो और एग्जिट मारो, अगर इसके ऊपर में रहे तो शेयर हमारा है, अभी बैठिए, क्या पता अभी साठ भी चला जाए। ऑपरेटर गेम में कुछ भी नहीं कह सकते हाल फिलहाल तो। लेकिन जो फंडामेंटल्स के कुछ एक है जो बहुत ज़्यादा नेगेटिव संकेत दे रहे हैं, R S I, M F I overbought zone में शेयर गया हुआ है और इसके पी रेशो आप लोग देखोगे ओवर वैल्यूड हो चुका है। तो ऐसे में स्टॉक के अंदर बने रहना लॉन्ग टर्म के लिए अभी खतरा है। नीचे के लेवल पर मिलेगा तो फिर से उठा लेंगे ये शेयर, फिर से आप लोग देखोगे अभी, अभी चला हुआ है, ठीक बात है, लास्ट में तीस पैंतीस के आसपास आएगा, फिर वहां पर आपको जो अभी ये कंसोलिडेट करते नजर आएगा। क्वार्टर रिजल्ट के बाद आप लोग देखोगे वहां से एक अच्छी रैली फिर से बन सकती है और ये पचास रुपये के आसपास ही दिखेगा हमें अब आने वाले दो से तीन महीनों में, ठीक है। पचास के आसपास ही यहीं पर ट्रेड करता रहेगा। तो ये स्ट्रेटेजी स्टॉक के अंदर फॉलो कीजिए। यहाँ पर अगर चवालीस के नीचे में निकले तो एग्जिट मारो, ऊपर में है तो हमारा है। I hope आपके सारे डाउट दूर होंगे स्टॉक को लेकर। फिर भी कुछ भी पूछना हो कमेंट में पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, ताकि स्टॉक के रिगार्डिंग कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। Thank you for watching the video.